हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? मैं हूं Manjula Chaudhary and welcome to EduHap। आज के हमारे इस वीडियो में जिस चैप्टर के बारे में हम पढ़ने वाले हैं और जो सब्जेक्ट हम पढ़ने वाले हैं वो है आपका Economics का चैप्टर नंबर 1, जिसका नाम है development. ठीक है, आज इस चैप्टर में हम देखेंगे कि development कैसे होता है, development बेसिकली होता क्या है, लोगों के लिए development की क्या परिभाषा है, गवर्नमेंट के लिए development की क्या परिभाषा है, ये सारी चीजें जो हैं हम इस चैप्टर में देखने वाले हैं। ठीक है, तो चैप्टर को शुरू करने से पहले सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि चैप्टर का नाम जो है development, उसका मतलब क्या होता है। ठीक है, development का मतलब क्या होता है बच्चों? development का मतलब होता है, क्या होता है? वेरी गुड, क्या होता है? development का मतलब होता है विकास। ठीक है, अगर आप कहीं पे ग्रो कर रहे हो तो मतलब आप क्या बोल सकते हो कि आपका क्या हो रहा है, development हो रहा है। अगर आपका कहीं पे प्रोग्रेस हो रहा है, अब पहले मुझे 50% आते थे, अब मुझे 80% आ रहे हैं, तो मेरा क्या हुआ है, मेरा development हुआ है। पहले मैं बाइक चला रही थी, अब मेरे पास कार है, तो मेरा क्या हुआ है, मेरा development हुआ है। ठीक है, ऐसा नहीं है कि पहले मेरे पास कार थी, अब मेरे पास बाइक आ गई है, अब मैं कार अफोर्ड नहीं कर सकती, अब मेरे पास बाइक है, तो मैम क्या इसको भी development कहेंगे? नहीं। development कैसा होना चाहिए? development ऐसा होना चाहिए जहां पे आप क्या कर रहे हो, आप प्रोग्रेस कर रहे हो। ठीक है, ऊपर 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 जा रहे हो, तो आप उसको कहोगे कि आपका development हो रहा है। मतलब जो चेंजेस आते हैं वो चेंजेस कैसे होने चाहिए, पॉजिटिव चेंजेस होने चाहिए। ठीक है, अगर आप में चेंजेस आ रहा है जो कि पॉजिटिव चेंज है तो आप क्या कहोगे, आपका ग्रोथ हो रहा है, आपका प्रोग्रेस हो रहा है, या फिर आपका development हो रहा है। क्लियर है? इसी तरह से हम देखते हैं कि इंडिविजुअल पर्सन का development होना अलग होता है, नेशन का development अलग होता है। ये सारी चीजें जो हैं हम आगे के चैप्टर में देखने वाले हैं। क्लियर है? तो अगर मुझे एक लाइन में बोलना है कि भाई development क्या होता है, तो मैं बोल सकती हूं बेटरमेंट ऑफ एनीथिंग, किसी भी चीज का बेहतर होना, हो जाना इज what development. ठीक है, पहले यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी नहीं थी, ये पूरे एरिया में इलेक्ट्रिसिटी नहीं थी, अब आ गई है, तो एरिया का क्या हुआ है, development हुआ है। पहले यहाँ पे वाटर फैसिलिटी अवेलेबल ही नहीं था, अब यहाँ पे प्रॉपरली पानी आने लगा है, तो यहाँ पे क्या हुआ है, यहाँ पे development हुआ है। समझ में आ रहा है? पहले छोटे-छोटे घर हुआ करते थे, अब बड़ी-बड़ी बिल्डिंग्स बन गई है, तो एरिया का क्या हुआ है, development हुआ है। समझ में आ रहा है? So this is what is development. अगर आपको कोई पूछेगा कि भाई development क्या होता है, तो आपको क्लियरली बोलना है betterment of anything is development. You can say development is growth, development is progress, anything towards positive is what development. ठीक है, any positive change is development, ये भी आप बोल सकते हो।
क्लियर है? तो development का डेफिनेशन समझ में आ गया, मतलब समझ में आ गया, अपने ओन वर्ड्स में तो लिख ही सकते हैं, सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट जो टॉपिक है आपका वो है आपका different people different goal. Ma'am क्या मतलब है इसका? इसका मतलब बिल्कुल क्लियर है कि भाई क्या कह रहे हैं कि डिफरेंट पीपल होते हैं, उनके डिफरेंट development गोल होते हैं। अगेन मैम इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि इनका ये मानना है, सभी का ये मानना है और ये एक्चुअली ट्रू है कि development हर किसी के लिए अलग-अलग है। किसी के लिए development कुछ और हो सकता है तो किसी के लिए कुछ और। समझ में आ रहा है? अगर एक बंदा 50% पे था, अब वो 60% लेकर आया है स्टूडेंट, तो उसने उसके हिसाब से उसका क्या हुआ है? development हुआ है। अगर कोई बंदा 60 पहले से ही ला रहा था तो वो फिर से 60 लाएगा तो उसका development हुआ है क्या? नहीं, उसको 70 80 तक जाएगा तो उसको लगेगा कि उसका development हुआ है। ठीक है, एक बंदा जिसकी अभी-अभी जॉब लगी है, उसकी क्या इच्छा होगी कि यार मैं एक अच्छी सी बाइक ले लूं, तो उसका डेवलपमेंटल गोल अलग है। ठीक है, एक लड़की है, वो अभी-अभी उसने अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट किया है और वो आकर फर्दर स्टडीज करना चाहती है, तो उसका डेवलपमेंटल गोल अलग होगा, पढ़ाई से रिलेटेड होगा। यहाँ पे इसको घर लेना है तो इसका डेवलपमेंटल गोल क्या है कि मुझे अपना घर लेना है, मुझे ये रेंट के घर से बाहर निकलना है। समझ में आ रहा है? तो हर बंदे का डेवलपमेंटल गोल अलग-अलग होता है, क्योंकि उनका गोल अलग-अलग है, इसलिए हम कहते हैं कि development person to person differ करेगा। डिफरेंट पर्सन है तो उसका डेवलपमेंटल गोल भी अलग ही होगा। समझ में आ रहा है? सो यहाँ पे ये अलग क्यों है? क्योंकि हर किसी का गोल अलग-अलग है। कोई अगर कम सैलरी में अभी काम कर रहा है तो उसका गोल ये होगा कि उसको हायर पे मिलना स्टार्ट हो जाए, है ना। जो रेंट पे रह रहा है उसका गोल ये होगा कि मेरा अपना घर हो जाए, राइट। जो बहुत ही आ, क्या बोलते रूरल एरिया में उसने पढ़ाई की है तो उसका डेवलपमेंटल गोल ये होगा कि अब उसको शहर में आके पढ़ने का मौका मिल जाए। समझ में आ रहा है आपको? सो, यहाँ पे क्या हो रहा है, हर किसी का गोल जो है वो अलग-अलग है। उस हिसाब से हम डिफाइन करेंगे कि उस पर्टिकुलर बंदे का development हुआ है या नहीं। तो जरूरी क्या है कि पहले ये पहचानो कि आपका गोल क्या है, अब वो जब आप अचीव करते हो तो आप कहते हो कि आपका development हुआ। आप उसके आसपास भी अगर पहुंचते हो तो भी आप ये कह सकते हो कि development हुआ है, क्योंकि development में ये जरूरी है कि पॉजिटिव चेंज आए। क्लियर है? ठीक है। अब आपके बुक के अकॉर्डिंगली हमारे पास कुछ एग्जाम्पल्स है जो हम देखेंगे। जैसे एग्जाम्पल नंबर वन, जहां पे ये कहा जा रहा है कि एक लैंडलेस रूरल लेबरर है, ठीक है, मतलब गांव का एक हमारा बंदा है जिसके पास अपनी कोई जमीन है नहीं।
अब ये बंदे के पास अगर अपनी जमीन नहीं है, मतलब साफ है कि ये खुद खेती नहीं कर सकता, बट हाँ ये दूसरों के खेत में जाके काम जरूर कर सकता है और वहां से पैसे कमा सकता है, बराबर है। तो अब आपको ये सोचना है कि इसका डेवलपमेंटल गोल क्या हो सकता है, इसकी क्या इच्छा होगी, ठीक है। अब इसके पास जमीन नहीं है तो हम ये बोल सकते हैं कि भाई इसकी इच्छा होगी कि इसकी अपनी खुद की जमीन हो जाए, नहीं, क्योंकि ये पॉसिबल नहीं है। आपको जो रीजनिंग देनी है या जो आपको पॉइंट देना है यहाँ पे, वो लॉजिकल भी होना चाहिए। ऐसा पॉसिबल नहीं है इतनी जल्दी कि भाई जिसके पास जमीन नहीं है उसके पास अचानक से जमीन आ जाए और वो अपनी खुद की खेती कर पाए, नहीं पॉसिबल है। तो पॉसिबल यहाँ पर क्या है? ऑब्वियस है कि इसके पास खुद के पास जमीन नहीं है तो ये दूसरों की जमीन में जाके काम कर रहा होगा, तो मतलब इसको दूसरे लोग पैसे दे रहे होंगे। तो इसकी एक्सपेक्टेशन यही हो सकती है कि मुझे जितना मिल रहा है वेजेस उससे ज्यादा मिले। सही बात है। वेजेस का मतलब क्या होता है? जब वर्कर्स जाके काम करते हैं और उनको डेली का पैसा मिलता है तो उसको कहा जाता है वेजेस, ठीक है। अब ऐसे वर्कर्स ऐसे भी होते हैं जो फैक्ट्री में काम करते हैं, उनको भी अगर डेली पेमेंट मिल रही है तो हम उन्हें वेजेस कहते हैं। क्लियर है? सो यहां पर भी इसकी सोच ऐसी हो सकती है कि इसको भी क्या मिले, बेटर वेजेस मिल जाए, ठीक है। इसके अलावा इसका गोल क्या हो सकता है? अगर इसका परिवार है, उसमें बच्चे हैं, तो वो ये एक्सपेक्ट कर सकता है कि मेरे बच्चे अच्छे से पढ़ लिख जाए। तो यहाँ पे अगर मैं बोलूंगी कि भाई इस बंदे का डेवलपमेंटल गोल क्या होगा, तो ये बंदे का डेवलपमेंटल गोल है भाई कि अच्छे वेजेस मिल जाए और क्वालिटी एजुकेशन उसके बच्चे को मिल जाए, कि ये तो पढ़ नहीं, पढ़ लिख नहीं पाया, चलो मेरा बच्चा तो पढ़ जाए। क्लियर है? चलो ठीक है, एक बंदे के बारे में आपने बता दिया। अब दूसरा कौन सा बंदा होगा? दूसरा बंदा है जिसके पास सब कुछ है, प्रॉस्पेरस फार्मर, अपना खेत है, उसमें अच्छी खासी खेती भी हो रही है, सब कुछ है। तो इसका डेवलपमेंटल गोल क्या होगा? क्या इसका डेवलपमेंटल गोल ये होगा कि उसको वेजेस मिले? नहीं, क्योंकि वेजेस किसको मिलता है? जो दूसरों के लिए जाके काम करता है। भाई ये तो खुद ही प्रॉस्पर है, इसके पास तो सब कुछ है, तो इसका डेवलपमेंटल गोल क्या हो सकता है? ये अगर इसके पास, ये इसे हम कह रहे हैं प्रॉस्परस फार्मर, मतलब इसकी खेती वेती सब अच्छे से होती होगी, तभी तो प्रॉस्परस कहा जा रहा है ना। अब खेती सब अच्छे से हो रही है तो जो वो उगाएगा उसको वो बेचेगा भी, सही बात है। अब जब वो अपने क्रॉप्स को बेचेगा तो वो क्या चाहेगा कि क्रॉप्स के अच्छे खासे पैसे मिल जाए, राइट। जो चीज अगर सौ रुपए में बिक रही है, चलो इस बार एक्सपेक्ट कर रहा हूं एक सौ बीस, एक सौ पचास में बिक जाए, तो वो उसका डेवलपमेंटल गोल होगा। जैसे यहां पर आपको दिया है कि उसको क्या मिल जाए, हाई प्राइस में उसके क्रॉप्स बिक जाए, या फिर वो और भी चाहेगा कि उसको चीप लेबर में बंदे मिल जाए।
ऐसे बंदे इसको मिल जाए जो कम पैसों में काम करे। ये क्या चाह रहा है कि पैसा थोड़ा इंक्रीज हो जाए। वही यहाँ पे इसका डेवलपमेंटल गोल क्या है कि मेरे को चीप लेबर मिल जाए, मुझे ऐसे हार्ड वर्किंग लोग मिल जाए जो सस्ते में मेरा काम करके देना चाहते हो। तो यहाँ पर आपने देख लिया कि ये बंदे का डेवलपमेंटल गोल अलग है और इस बंदे का डेवलपमेंटल गोल अलग है। अब ऐसे ही एक और का देखते हैं। यहाँ पर क्या बोल रहा है, the farmer who is depending on rain for crops. क्या बोला जा रहा है यहाँ पे? यहाँ पे ये वो बंदा है जिसके पास अपनी जमीन तो है, लेकिन उसके पास एग्रीकल्चर करने के लिए इरिगेशन फैसिलिटी नहीं है। क्यों? क्योंकि वो किसका वेट कर रहा है? वो बारिश का वेट कर रहा है। वो वेट कर रहा है कि बारिश अच्छी खासी हो, उसके बाद ही मेरी फसल जो है वो प्रॉपरली उग पाएगी। अब यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि पूरा बंजर पड़ा हुआ है, तो he is waiting for the rain. तो इस बंदे के लिए डेवलपमेंटल गोल क्या हो सकता है? ये हो सकता है क्या कि हाई प्राइस पे उसके क्रॉप बिक जाए? नहीं, यहाँ पे क्रॉप्स उगाने ही क्वेश्चन मार्क लग रहे हैं, बेचने के बारे में तो वो बहुत दूर हो गया। तो फिर उसकी सोच क्या होगी? उसके लिए development क्या होगा? उसके लिए development होगा कि उसको बारिश का वेट ना करना पड़े, सही है। तो उसके लिए development क्या होगा भाई कि इरिगेशन फैसिलिटी या फिर डैम ओपन होकर उसको मिल जाए, तब जाके वो क्रॉप्स उगाएगा। फिर उसका डेवलपमेंटल गोल चेंज होगा और उसका डेवलपमेंटल गोल इधर आएगा। राइट now उसका डेवलपमेंटल गोल सिर्फ इतना है कि खेती हो जाए, उसके लिए जो मुझे बारिश का वेट करना पड़ता है वो मुझे ना करना पड़े, उसकी जगह पे मुझे इरिगेशन फैसिलिटीज मिल जाए या फिर डैम ओपन हो जाए। तो आपने देखा यहाँ पे तीनों का डेवलपमेंटल गोल अलग-अलग है। क्यों? क्योंकि तीनों ही अलग-अलग पर्सन है। समझ में आ रहा है? वैसे ही एक आखिरी एग्जाम्पल भी है यहाँ पे, जहाँ पे आपसे बात हो रही है rich urban girl. <clears throat> Rich urban girl मतलब क्या है कि शहर में रहने वाली लड़की है, अच्छी खासी अमीर है। तो हम उसको क्या बोल सकते हैं कि भाई इसका डेवलपमेंटल गोल क्या हो सकता है? तो हमारे लिए उसका डेवलपमेंटल गोल क्या हो सकता है भाई कि वो हायर स्टडीज के लिए अब्रॉड जा सके। ठीक है, कई बार ऐसा होता है ना कि पेरेंट्स बोलते हैं कि भाई तू मेरे आँखों के सामने रहे, कहीं बाहर मत जाओ, स्पेशली लड़कियाँ कहीं मत जाओ। कुछ पेरेंट्स का अभी भी ऐसा थिंकिंग है, बट काफी लोगों का चेंज हो गया, I can say that. तो यहाँ पर भी हम ये बोल सकते हैं कि भाई ये अगर शहर में रह रही है और रिच है तो इसकी सोच यही हो सकती है कि स्टडीज करने के लिए इसे भी अब्रॉड में भेजा जाए। ठीक है, अब ये कुछ एग्जांपल्स है जहाँ पे आपको क्लियरली पता चल रहा है कि अलग-अलग बंदे हैं और उनका डेवलपमेंटल गोल अलग-अलग है। क्यों? क्योंकि उनकी सिचुएशन अलग-अलग है। हर किसी की सिचुएशन सेम नहीं है। किसी के पास लैंड है ही नहीं, तो किसी के पास लैंड है पर वहाँ पे बारिश का वेट करना पड़ रहा है, इरिगेशन फैसिलिटी नहीं है। तो किसी के पास सब कुछ है तो वो चाहता है कि उसे चीप में चीजें मिल जाए और उसका सामान, सॉरी, उसका जो क्रॉप्स है वो महँगे दामों में बिक जाए।
अंडरस्टैंडिंग? तो इससे हमें क्या पता चल रहा है, हमें क्लियरली एक चीज पता चल रही है, वो ये है कि different people have different developmental goals. हर किसी का सोचने का तरीका अलग है, हर किसी का गोल अलग है, अपनी इच्छा अलग है, और उसके अकॉर्डिंगली हम डिसाइड करते हैं कितना पॉजिटिव चेंज आया है, उस हिसाब से कहेंगे कि development हुआ है। अगर सोचो ये बंदे का यहाँ पे हायर प्राइस जो वो एक्सपेक्ट कर रहा है या फिर चीप लेबर जो वो एक्सपेक्ट कर रहा है, ये उसको नहीं मिला। जितना उसको प्राइस पहले मिल रहा था अभी भी उसको उतना ही प्राइस मिला है, जैसे उसके लेबर थे वो अभी भी वैसे ही हैं, उसको चीप लेबर नहीं मिला, high price for the crops नहीं मिला, तो क्या हम ये बोल सकते हैं कि ये सेकेंड फार्मर का डेवलपमेंटल गोल हुआ? नहीं। ठीक है, गोल तो है पर development हो गया क्या? नहीं। क्यों? क्योंकि वो अभी भी वही है। जरूरी क्या है, कुछ तो बेटर होता, कुछ तो पॉजिटिव चेंज होता। अब अगर इस बंदे को रोज का सौ रुपए मिल रहा था, अब उसको एक सौ पचास मिलने लग गया है, तो क्या हम कहेंगे कि इस बंदे का development हुआ? The answer is yes. क्यों? क्योंकि यहाँ पे एक पॉजिटिव चेंज दिखा है, यहाँ पे उसकी लाइफ थोड़ी सी बेटर हुई है, यहाँ पे सौ रुपए से एक सौ पचास पे वो पहुंचा है। तो हम बोल सकते हैं कि जो हमारा फार्मर नंबर वन है उसका development हुआ है। गोल सभी के पास है, गोल सभी के पास है, पर किसका development हुआ है ये कैसे पता चलेगा? जब आपको कहीं पे पॉजिटिव चेंज दिखेगा तब। क्लियर है? ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है वो ये है, what may be development for one may not be development for other, it may be even destructive for the others. अब यहाँ पे ये लोग क्या कह रहे हैं भाई, यहाँ पे ये कह रहे हैं कि किसी एक बंदे के लिए अगर कोई चीज development है तो वो दूसरे बंदे के लिए development ना हो, ऐसा भी हो सकता है। अगर मेरे लिए कोई चीज development है तो हो सकता है दूसरे बंदे के लिए वो development ना हो। जैसे हमारे प्रीवियस एग्जाम्पल में हमारा जो प्रॉस्परस फार्मर है उसका डेवलपमेंटल गोल क्या है कि उसको चीप लेबर मिल जाए। अगर उसको चीप में लेबर चाहिए और वो उस हिसाब से मेहनत कर रहा है कि भाई मैं किसी को ज्यादा दूंगा ही नहीं, झक मार के ये लोग मेरे पास काम करने के लिए आएंगे, तो जो हमारा पहला फार्मर है उसके लिए वो क्या होगा, डिस्ट्रक्टिव होगा। क्या उसके लिए वो डेवलपमेंटल गोल है कि वो चीप में जाके काम करे, सस्ते में जाके काम करे? नहीं। तो अगर एक बंदे का डेवलपमेंटल गोल ये है कि मेरे को सस्ते में काम करने वाले लोग मिल जाए, तो वही दूसरे के लिए क्या है, डिस्ट्रक्टिव है। क्यों? क्योंकि अगर उसके पास कोई बंदा सौ रुपए में जाके काम करने के लिए तैयार है तो इसको एक सौ पचास रुपए कौन देगा?
बराबर है। अगर कोई टीचर पांच सौ रुपए में आके काम करे तो फिर हजार रुपए मुझे कौन देगा? सही बात है। तो यहां पर क्या हो रहा है, डेवलपमेंटल गोल हर किसी का अलग-अलग होता है, ये तो हमको समझ में आ गया। अब हमें ये भी समझना है कि एक बंदे का development दूसरे बंदे के लिए डिस्ट्रक्टिव भी हो सकता है। एक बंदे को लग सकता है कि भाई इससे मेरा development हो रहा है, बट वहीं दूसरे बंदे को ये लग सकता है कि नहीं, this is not development for me. ठीक है, अब इसके लिए आपके बुक में एग्जाम्पल दिया हुआ है, जहां पे पहले एग्जाम्पल में आपके पास एक स्टोरी है कि एक लड़की है जो एक्सपेक्ट कर रही है कि जैसे मैं पूरे घर का काम करती हूं उसी तरह से मेरे भाई को भी करना चाहिए, उसको भी हाथ बटाना चाहिए। अगर मम्मी ने मान ली बात और भाई भी हाथ बटाने लग गया तो वो लड़की के लिए वो चीज क्या है, development है, राइट। पहले उसको अकेले करना पड़ा था, अब एक और बंदा जुड़ गया है, अब उसका काम जो है वो डिवाइड हो गया, पॉजिटिव एटीट्यूड। बट वही ये लड़के के लिए क्या है, he is not liking it, मैं क्यों करूं, मुझे नहीं करना। समझ में आ रहा है? तो अब यहां पर अगर मैं बोल रही हूं कि एक लड़की का development हुआ क्योंकि आपने उसको वो हेल्प प्रोवाइड की, वहीं दूसरी तरफ जिससे आपने हेल्प प्रोवाइड की है उस बंदे को अच्छा नहीं लग रहा, उसको नहीं अच्छा लग रहा घर का काम करना, he is completely against it. तो अगर इसका development हुआ मतलब इसके अगेंस्ट जाके हुआ, तो मतलब हम क्या बोल सकते हैं कि एक का development दूसरे के लिए डिस्ट्रक्टिव हो सकता है, दूसरे के लिए अनप्लेजेंट हो सकता है, दूसरे के लिए development ना हो ऐसा हो सकता है। ठीक है, एक और एग्जाम्पल है जहां पर बात हुई है कि एक इंडस्ट्रियलिस्ट है और उसको डैम बनाना है। ठीक है, एक इंडस्ट्रियलिस्ट है जिसकी अपनी कंपनी है और वो चाहता है कि ज्यादा से ज्यादा डैम बने ताकि उसको मोर इलेक्ट्रिसिटी मिले। ठीक है, अब जब डैम बनाना पड़ेगा, आप जैसे यहाँ पे फोटो में भी देख सकते हैं कि कितना पोर्शन जो है उनको चाहिए होता है, तो उतना वो क्या करेंगे, रिहैबिलिटेशन करेंगे, बराबर है। मतलब क्या करेंगे कि जो ट्राइबल लोग हैं उनको क्या करेंगे, अपनी जगह से हटाना पड़ेगा, उनको गांव के लोगों को हटाना पड़ेगा कि भाई यहाँ पर डैम बनने वाला है, उनको कहीं और जाके सेटल होना पड़ेगा। तो अब ये गांव के लोगों को अगर जाके कहीं और सेटल होना पड़ रहा है तो क्या उनको अच्छा लगेगा? Not necessary. ठीक है, आप ट्राइबल पीपल्स को उनकी जड़ों से उखाड़ कर कहीं और पे सेटल करने की बात कर रहे हो, which they might not like. तो यहां पर भी हम बोल सकते हैं कि एक बंदे के लिए अगर आपने सोचा कि इसका डेवलपमेंटल गोल पूरा कर लेते हैं, चलो डैम बना देते हैं, तो हो सकता है कि दूसरे लोगों को पसंद ना आए, क्योंकि आपको वो, आपको ये कहना पड़ेगा कि भाई तुम अपनी जगह छोड़ दो क्योंकि यहाँ पे हमको डैम बनाना है, तुम कहीं और जाके सेटल हो जाओ। हो सकता है कि उनको ना पसंद आए। तो यहाँ पे हमें क्या पता चल रहा है ये दो एग्जाम्पल से कि किसी एक का development दूसरे के लिए development ना हो ऐसा पॉसिबल है, दूसरे के लिए डिस्ट्रक्टिव हो ये भी पॉसिबल है।
समझ में आ रहा है? So this is what is कि कहा जाता है कि भाई development अगर एक बंदे के लिए है तो पॉसिबिलिटी है कि दूसरे के लिए डिस्ट्रक्टिव हो या दूसरे के लिए वो development हो ही ना। क्लियर है? तो क्या क्या चीजें हमने देख ली है? हमने देख लिया है development का डेफिनेशन, हमने देख लिया है कि डिफरेंट पीपल का डिफरेंट डेवलपमेंटल गोल होता है, और हमने ये भी देख लिया है कि इट इज नॉट नेसेसरी कि एक का development हुआ तो दूसरे का भी होगा। It might be destructive for the other person. Clear है? तीन टॉपिक कवर हो गया, नेक्स्ट पे चलते हैं। अब नेक्स्ट टॉपिक आपको दिया है इनकम एंड अदर गोल। अब मुझे पता है कि आपको बहुत सारी चीजें दिख रही है, सब कुछ मत देखो, ठीक है, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगी, उसी पे फोकस करो। ओके, सबसे पहली चीज क्या बताया गया है यहाँ पे? इनकम। इनकम का मतलब क्या होता है? इनकम का मतलब होता है पैसा। हम बोल सकते हैं income is nothing but money. Clear है? इसके अलावा बात हो रही है अदर गोल्स के बारे में। ये अदर गोल्स क्या होते हैं वो हम अभी देखेंगे, ठीक है। तो अब पहले चीज के ऊपर फोकस करते हैं, सिर्फ मनी के ऊपर फिलहाल फोकस कर रहे हैं, ठीक है। तो जो इनकम है इसको हम अगर सिंपल लैंग्वेज में बोलना है तो हम सीधा बोल सकते हैं पैसा। अब पैसा जो होता है वो कैसा होता है? काउंटेबल होता है। आप उसे काउंट कर सकते हो, वन टू थ्री फोर फाइव, सौ, दो सौ रुपए, तीन सौ, हजार, एक लाख, एक करोड़, काउंट कर सकते हैं। तो हम उसको क्या बोलते हैं? हम उसको बोलते हैं मटेरियल गोल, या फिर इसका एक और नाम है जो है मेजरेबल, ठीक है। तो सिर्फ इनकम की अगर मैं बात करूं तो इनकम को आप क्या कहते हो? इनकम को आप कहते हो मटेरियल गोल या फिर the one that is measurable. Clear है? अब इसके अंदर क्या आ जाता है? इसके अंदर आ जाता है एवरीबॉडी वांट्स मोर इनकम। मतलब क्या है ये? मतलब ये है कि चाहे बंदा कोई भी हो, चाहे वो लैंडलेस लेबरर हो, चाहे वो प्रॉस्परस फार्मर हो, चाहे वो वो बंदा हो जिसको, अ, रेन के लिए वेट करता है, द थर्ड फार्मर, चाहे वो हमारी लड़की हो जिसको फॉरेन में जाके पढ़ाई करनी थी, चाहे वो एक नॉर्मल सैलरी पर्सन हो, कोई भी हो, सभी के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या होती है? पैसा। हर कोई कोई भी काम करे वो उसका मेन इंटेंशन जो होता है, या आप बोल सकते हो बैक एंड में जो दिमाग में चलता रहता है वो यही है कि इससे मुझे कितना फायदा होगा, कितना पैसा मिल सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि भाई जब बंदा आता है, जब हम बंदे के बारे में बात कर रहे हैं, किसी एक पर्सन के बारे में बात कर रहे हैं, उसके डेवलपमेंटल गोल के बारे में बात कर रहे हैं, तो हमें सबसे ज्यादा फोकस जिस चीज पे करना चाहिए वो है पैसा। क्योंकि चाहे बंदा कोई भी हो, उसका गोल यही होगा कि उसको अच्छा पैसा कमाना है।
उसे अच्छे रिटर्न्स मिलने चाहिए। अगर उसने कोई इन्वेस्टमेंट किया है तो उसको अच्छा इंटरेस्ट मिलना चाहिए, अगर उसने पैसा डिपॉजिट किया है तो उसको अच्छा इंटरेस्ट मिलना चाहिए। क्लियर है? अगर उसने शेयर मार्केट में पैसा डाला है तो उसको अच्छा रिटर्न मिलना चाहिए। अगर वो कहीं पे जॉब कर रहा है तो वो ये देखेगा कि उसकी सैलरी जो उसको मिल रही है वो कितनी है। सो, यहाँ पे क्या चीज क्लियर कर रहे हैं वो वो कह रहे हैं कि भाई अगर आप इस इंडिविजुअल पर्सन के बारे में बात कर रहे हो और उसके गोल के बारे में बात कर रहे हो तो आप ये चीज मेक श्योर करना कि आप इनकम कंसिडर करोगे, क्योंकि इनकम सबसे इंपॉर्टेंट होता है। ये हम कम मानते थे पहले। फिर उसके बाद हम सब मान गए इस चीज को कि हाँ भाई पैसा तो बहुत जरूरी होता है, हर बंदे के लिए जरूरी होता है। फिर उसके बाद एक नया टॉपिक आया जिसमें बात होने लगी अदर गोल्स के बारे में। ये कहने लगे लोग कि भाई आप तो बोलते हो कि पैसा जरूरी है, पैसा जरूरी है, बात तो सही है, बट सिर्फ पैसा जरूरी नहीं है। उनका ये मानना है कि आपने जो कहा कि भाई मैं अगर कहीं पे जाके जॉब करूंगी तो मैं पैसा जरूर देखूंगी, दैट इज ट्रू, लेकिन आप इसके अलावा भी कुछ चीजें हैं जो देखोगे। अदर गोल्स डू मैटर्स, ठीक है। अब ये जब बात कर रहे हैं अदर गोल्स के बारे में, तो अदर गोल्स में क्या-क्या चीजें आ जाती है। अगर ये मटेरियल गोल है तो हम इसको क्या कह रहे हैं, नॉन मटेरियल गोल। मतलब क्या है, ये वो चीजें हैं जिनको हम मेजर नहीं कर सकते, दे आर नॉन मेजरेबल। जैसे क्या, जैसे यहां पर दिया हुआ है friends, equality, freedom, security, respect, ठीक है। यहां पे क्या कहा जा रहा है, which can not be easily measured but means a lot in our lives. क्या कह रहे हैं, आप जिसको मेजर कर सकते हो उसको आपने क्लियरली बोल दिया कि वो इनकम है, वो पैसा है। वो कह रहे हैं कि इसके अलावा भी चीजें जरूरी होती है जब आप बात करते हो गोल के बारे में, ठीक है, कि किसके क्या नीड्स होंगे, किसके क्या वांट्स होंगे, किसका क्या डेवलपमेंटल गोल हो सकता है। जब आप इन सारी चीजों के बारे में बात करते हो तो ये मत भूलो कि पैसे के साथ-साथ और भी चीजें इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उनका ये मानना है कि मेजरेबल चीजें तो इंपॉर्टेंट है जैसे पैसा, बट इसके अलावा नॉन मेजरेबल चीजें भी इंपॉर्टेंट है जैसे रिस्पेक्ट मिलना, सिक्योरिटी होना, इक्वल ट्रीटमेंट मिलना, अच्छे वेजेस मिलना ही सिर्फ जरूरी है, ऐसा नहीं है, ठीक है। यहाँ पे एक एग्जांपल देकर उन्होंने समझाया है आपको। जैसे फॉर एग्जांपल किसी बंदे को जॉब मिली है, जॉब कहाँ है, अब्रॉड में है, ठीक है। एक बंदा जैसे मैं, मुझको जॉब मिल गई है भाई और मुझे फॉरेन में जाके, यूएस में जाके काम करना है, तो सबसे इंपॉर्टेंट क्या है कि पे कैसा है, है ना। सबसे पहले वही दिमाग में आता है पे कैसा है, तो मुझे पता चला कि हाई पे है, अच्छा खासा पैसा मिलने वाला है, ठीक है। अब उसके अलावा भी चीजें हैं जो इंपॉर्टेंट है, जैसे क्या, जैसे ये कि वहां पे जॉब सिक्योरिटी है क्या, मतलब मैं तो वहां पे पहुंच गई, पता चला दो महीने बाद मुझे निकाल दिया, तो मैं क्या करूंगी? तो मुझे ये देखना पड़ेगा कि जॉब सिक्योरिटी है कि नहीं है। वहां पर जाने के बाद ऐसा तो नहीं होगा कि आपका जब मन करे आपने मेरे को निकाल दिया। समझ में आ रहा है? और क्या देखूंगी मैं? देखूंगी वहां पे फ्रीडम है या नहीं, वहां पे ज्यादा रेस्ट्रिक्शंस अगर हुए तो मैं कैसे अपने पॉइंट ऑफ व्यू को क्लियरली एक्सप्रेस कर पाऊंगी। समझ में आ रहा है आपको? तो वहां पे ये भी चीज जरूरी है कि फ्रीडम है या नहीं। क्या वो लोग ऐसा करने वाले हैं कि भाई सुबह नौ बजे तुम आओ, छह बजे निकलो, उससे उसके बीच में तुमको ना टी ब्रेक है ना लंच ब्रेक है, कुछ नहीं है, अपनी सीट से उठने का नहीं। तो एक बंदा नौ घंटे एक ही जगह पे बैठ के कैसे काम कर पाएगा भाई? तो यहाँ पे देखना जरूरी है कि फ्रीडम है या नहीं। फिर उसके बाद देखना जरूरी है टाइम फॉर फैमिली। भाई कितने घंटे की जॉब है, नौ घंटा, दस घंटा, ग्यारह घंटा, कितना मैं अपने फैमिली को टाइम दे पाऊंगा कि नहीं दे पाऊंगा, वो भी इंपॉर्टेंट है। क्योंकि कई बार कैसे होता है, आप जॉब करने तो चले गए हो, वहां पे आप बहुत ज्यादा काम भी कर रहे हो, एक टाइम तक फैमिली बर्दाश्त करती है, फिर उसके बाद वो क्या बोलने लगती है कि तुम्हारे पास तो हमारे लिए टाइम ही नहीं है। फिर तुमको फैमिली प्रेशर भी झेलना पड़ता है, प्लस काम भी करना पड़ता है, तो तुम्हारे काम पे इफेक्ट पड़ता ही पड़ता है। मतलब क्लियर है कि ये चीजें भी मैटर करती है। Opportunity to learn, opportunity to learn मतलब क्या है कि नई नई चीजें सीखने का मौका मिलेगा या नहीं। अगर बाकी की सारी चीजें नो है, सिर्फ एक हाई पे है, बाकी की सारी चीजें नो है, इसका मतलब क्या है कि यहां पे there is no development. No development क्यों? क्योंकि मैं इस जॉब पे नहीं जाऊंगी भाई। सिर्फ पैसा देख के अगर मैं चली गई तो मेरे को तो मेरे दिमाग की शांति नहीं मिलेगी, ना मन की शांति मिलने वाली है वहां पे। I will be always in stress. अब निकाल दिया तब निकाल दिया, बंदा बोलेगा यार तुम तो दो, दो साल से यहाँ पे काम करो, तुमने कुछ नया सीखा नहीं। कैसे बोलूं मैं कि तुम भाई, भाई कोई अपॉर्चुनिटी नहीं दी नई चीज सीखने की। समझ में आ रहा है? तो ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट है कि जब भी आप किसी चीज का, किस, किसी चीज का नहीं, किसी बंदे का गोल डिसाइड कर रहे हो तो सिर्फ और सिर्फ मटेरियल गोल मैटर नहीं करता, नॉन मटेरियल गोल भी इक्वली इंपॉर्टेंट होता है। ठीक है, अब यहां पर अगर सोचो फॉर एग्जाम्पल ये सारी चीजें यस होती और यहां पे हाई पे की जगह पे लो पे तो नहीं बोल सकते, नॉर्मल पे बोल देते हैं, चलो नॉर्मल होता तो क्या मैं एक्सेप्ट कर लेती? द आंसर इज यस, क्योंकि मुझे पता है कि अभी पैसा कम है, आगे जाके बढ़ जाएगा। बट जब ये चीजें है ही नहीं तो आगे चल के हो जाएगी इसकी कोई गारंटी नहीं होती, बट पैसा भरने की गारंटी होती है, क्योंकि आपने जितना अच्छे से काम किया है उस हिसाब से आप अपना पे डिसाइड कर सकते हो, डिमांड कर सकते हो, और बंदा नहीं दे रहा है तो कहीं और जा सकते हो। सही बात है, ठीक है। सो ये पूरे सिनारियो में क्या चीज हमने देखी है? हमने ये देखा है कि material goods are not all that you need to live.
मतलब क्या है कि सिर्फ पैसा इंपॉर्टेंट नहीं है। जब आप कोई डिसीजन लेने वाले हो तो सिर्फ पैसा इंपॉर्टेंट नहीं है। इसका मतलब क्या है कि जब भी एक इंडिविजुअल डिसाइड करता है अबाउट द development, तो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या होता है कि आप दोनों गोल को इंपॉर्टेंस दो, मटेरियल भी प्लस नॉन मटेरियल भी। तो हम उसको क्या कहते हैं, हम उसे कहते हैं मिक्स ऑफ गोल्स या फिर मिक्स्ड गोल्स। ठीक है, तो यहां पर क्या लिखा हुआ है, so for development people look at mix of goals. ठीक है, तो अगर मुझे चाहिए कि मेरा development हो और मुझे मेरा डेवलपमेंटल गोल सेट करना है तो मैं दोनों ही चीजों को इंपॉर्टेंस दूंगी, मटेरियल गुड्स को भी मतलब पैसे को भी एंड नॉन मटेरियल गुड्स को भी। कि मुझे वहां पे रिस्पेक्ट भी चाहिए, मेरे को जॉब सिक्योरिटी भी चाहिए, मेरे को इक्वल ट्रीटमेंट भी चाहिए। अगर ये सारी चीजें वहां पर नहीं है तो मेरा वहां जाने का कोई मतलब नहीं है, because I know कि मेरा development वहां नहीं होगा। क्लियर है? ठीक है, सो ये वाले स्लाइड में हमने क्या देख लिया है कि मिक्स्ड गोल क्यों इंपॉर्टेंट है, क्यों हम development के टाइम पे मिक्स्ड गोल को कंसीडर करते हैं ना कि मटेरियल गोल को। तो आपको रीजन पता चल गया, क्योंकि दोनों ही क्या है, इक्वली इंपॉर्टेंट है एक बंदे के development के लिए। क्लियर है? चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है वो है आपका नेशनल development. नेशनल development बोला तो क्या, नेशन का development, कंट्री का development. ठीक है, अब हम कैसे डिसाइड करेंगे कि एक कंट्री डेवलप कर रही है या एक कंट्री का development हो रहा है, कैसे पता चलेगा? जब वहां के रहने वाले लोगों का development होगा तो हम ये बोल सकते हैं कि हमारे नेशन का development हो गया या हो रहा है। क्लियर है? अगर इंडिविजुअली चार पांच लोग हैं, अगर सोचो मैं अकाउंट में बता दूं कि पांच लोग हैं और पांचों लोगों का डेवलपमेंटल गोल के हिसाब से development हो रहा है, तो हम ये बोल सकते हैं कि हमारे नेशन का भी development हो रहा है। ऐसे कैसे बोल सकते हैं? क्योंकि हर बंदे का डेवलपमेंटल गोल अलग होगा, उसका development कंसीडर करने का तरीका अलग होगा। किसी के लिए रोड बन गया तो development है, किसी के लिए रेलवे अच्छा डेवलप हो गया तो development है, किसी के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर development है, किसी के लिए डैम बन जाना development है। तो ये सारी चीजें जो बन रही है ये कंट्री के अंदर ही हो रहा है। अगर सभी इंडिविजुअल पर्सन का इंडिविजुअल लेवल पे development हो रहा है तो हम ये बोल सकते हैं कि ओवरऑल कंट्री का भी development हो रहा है। क्लियर है? तो नेशन के development के टाइम पे आपको क्या-क्या चीजें देखनी है? आपको देखना है the improvement in the country. कौन से कौन से सेक्टर्स में इंप्रूवमेंट देखना है मैम? सारे सेक्टर्स में। ठीक है, आपको देखना है पॉलिटिकल इंप्रूवमेंट हुआ है क्या, इकोनॉमिकली इंप्रूवमेंट हुआ है क्या, सोशली इंप्रूवमेंट हुआ है क्या, साइंटिफिक वे में जो रिसर्च होता है उसमें इंप्रूवमेंट हुआ है क्या, सभी चीजें आपको देखनी है।
ठीक है, मेन चीज क्या है? The standard of living of the citizens. अगर हर किसी का स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग इंक्रीज हुआ है, डेवलप हुआ है, तो हम ये क्लियरली बोल सकते हैं कि उस नेशन का development हुआ है। क्लियर है? तो नेशन का development किस पे डिपेंड करता है? लोगों के development पे डिपेंड करता है नेशन का development. ठीक है, it depends on the standard of living of the citizens. If they have developed, the nation will develop automatically. Clear? चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट जो हमारा पॉइंट है वो है आपका different person could have different as well as conflicting nations of development goals. ठीक है, अब यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि यहाँ पे फिर से सेम हो गया कि मेरे लिए कंट्री का development अलग हो सकता है, आपके हिसाब से आपकी कंट्री का development अलग हो सकता है, है ना। हम सब इंडिया में रह रहे हैं, मेरे लिए इंडिया का development is different, आपके लिए इंडिया का development is different. मैं जहां रह रही हूं वहां पे मुझे दिखाई दे रहा है कि गांव से लोग शहर नहीं जा पा रहे हैं क्योंकि अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटी नहीं है। तो मुझे ऐसा लगता है कि जब वहां पे इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटीज डेवलप हो जाएगी, जब हमारे रोड्स कनेक्ट हो जाएंगे, तब development होगा, तब हम बोल सकते हैं कि नेशन का development हुआ। ठीक है, हो सकता है आपके लिए नेशन का development अलग हो, हो सकता है आप जिस एरिया में है या आप जिस स्टेट में है वहां पे आपको दिख रहा है कि कितने कम हॉस्पिटल्स हैं, तो आपके ये सोच है कि जब हॉस्पिटल्स डेवलप होंगे, जब नंबर ऑफ हॉस्पिटल्स बिल्डअप होंगे, इंक्रीज होंगे, तब होगा नेशन का development. तो यहाँ पे हम क्लियरली बोल सकते हैं कि इंडिविजुअली अगेन डिफर करेगा कि किसके हिसाब से कैसे कंट्री डेवलप करती है। अब क्यों ऐसा हो रहा है? क्योंकि हर कंट्री में कैसे हैं, डिफरेंट डिफरेंट टाइप ऑफ लोग हैं, तो उनके हिसाब से वो अपना डेवलपमेंटल थॉट प्रोसेस रखेंगे। ठीक है, जैसे रोड बन गया तो development है, अगर हॉस्पिटल्स बन गए तो development मानेंगे। कोई बोलेगा कि भाई जब मिलिट्री स्ट्रांग हो जाएगी हमारे नेशन की, जब आर्मी स्ट्रांग हो जाएगी, तब हम मान सकते हैं कि development हुआ है। कुछ लोगों का मानना हो सकता है कि जब एजुकेशन फैसिलिटी अच्छी हो जाएगी तब बोल सकते हैं कि कंट्री का development हुआ है। सो, यहां पर क्या हो रहा है, हर किसी की सोच अलग-अलग है। तो ऐसे टाइम पे अ क्वेश्चन अराइज कि what should government do, government को किसके आइडिया के अकॉर्डिंगली परस्यू करना चाहिए, आगे बढ़ना चाहिए। गवर्नमेंट को इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर फोकस करना चाहिए, गवर्नमेंट को हॉस्पिटल के ऊपर फोकस करना चाहिए, गवर्नमेंट को मिलिट्री के ऊपर फोकस करना चाहिए, गवर्नमेंट को एजुकेशन के ऊपर फोकस करना चाहिए, किस पे फोकस करना चाहिए, कैसे डिसाइड करेगी गवर्नमेंट कि what is more important, what is less important, किसको पहले इंपॉर्टेंस देनी है, कौन सी चीज बाद में भी हो सकती है, कैसे डिसाइड होगा। तो वो चीज हम कैसे डिसाइड कर सकते हैं बच्चों, इट कैन बी डन किससे होना चाहिए, which will benefit a large number of people.
ठीक है, जो ज्यादातर लोगों के लिए क्या होगा, फेयर होगा। तो गवर्नमेंट क्या करेगी, गवर्नमेंट ये देखेगी कि ज्यादा लोगों को किससे फायदा होगा। अगर गवर्नमेंट को ये लगता है कि इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने से, रोड बिल्डअप्स करने से, रूरल एरिया को अर्बन एरिया से कनेक्ट करने से development होगा, ज्यादातर लोगों को फायदा होगा, तो गवर्नमेंट पहले वो चीज करेगी। ठीक है, क्यों ऐसा? क्योंकि हर किसी की सोच अलग-अलग है, हर किसी का डेवलपमेंटल गोल अलग-अलग है, हर किसी के हिसाब से नेशन का development अलग-अलग तरीके से हो सकता है। तो गवर्नमेंट को वो चार तरीकों में से, ये वो पांच तरीकों में से कौन सा चूज करना है, वो गवर्नमेंट कैसे करेगी? वो ये देखेगी कि इससे किसको सबसे ज्यादा फायदा होगा। अगर लार्ज नंबर ऑफ पीपल को ये करने से फायदा होगा तो गवर्नमेंट पहले वो चीज करेगी। समझ में आ रहा है? क्योंकि लोग तो बहुत सारे हैं, सारी चीजें एक साथ कर नहीं सकते, स्टेप बाय स्टेप आपको जाना पड़ेगा। तो जो स्टेप वन है वो कैसे डिसाइड होगा? ऑलवेज एक ही क्वेश्चन पूछा जाएगा कि कितने लोगों को इससे फायदा होगा। अगर लार्ज मेजोरिटी पीपल को फायदा होगा तो वो चीज की जाएगी। क्लियर है? ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट हमारा हमारा टॉपिक आ रहा है how to compare different countries और स्टेट। ठीक है, अब ये तो आपने बता दिया कि इंडिविजुअल development क्या होता है, ये भी हमने देख लिया कि नेशन का development किस हिसाब से होता है। अब हमें ये अगर देखना है कि कंट्री का कंपैरिजन अगर करना है तो इंपॉर्टेंट क्या होगा? इंपॉर्टेंट होगा पहले ये जानना कि कौन सी कंट्री डेवलप्ड कंट्री है, कौन सी कंट्री जो है वो अंडर डेवलप्ड कंट्री है और कौन सी कंट्री है जो डेवलपिंग है, है ना। जब आप कंट्री को इस हिसाब से बाइफर्केट कर पाओगे तभी तो कंपैरिजन हो पाएगा। एग्जाम में भी जब आप, सॉरी स्कूल में भी जब आप एग्जाम देते हो तो उसके बाद रैंकिंग होती है, तभी तो कंपैरिजन होता है ना। आपको मार्क्स दिए जाते हैं तभी तो आप कंपेयर कर पाते हो कि भाई तेरे को सिक्सटी मिला, अच्छा मेरे को तो सेवेंटी मिला है, अच्छा तेरा ये आंसर राइट किया तो ओह मेरा क्यों आंसर रॉन्ग कर दिया, मैं मैम को जाके पूछूंगा। ये सब चीजें आप कब कर, कर सकते हो जब आप डिफ्रेंशिएट कर पाओ। कंपैरिजन कब हो सकता है? जब आपको पता हो किसको क्या मिला है। तो यहां पर भी जब कंट्री का कंपैरिजन होता है तो उनका यही मानना है कि पहले कंट्री का कंपैरिजन में इंपॉर्टेंट ये है कि आपको ये पता हो कौन सी अंडर डेवलप है, कौन सी डेवलपिंग है और कौन सी डेवलप्ड कंट्री है। ठीक है, तो ये उनको मान, आ, उन्होंने पता कर लिया कि भाई पहले ये पता करना पड़ेगा डेवलपिंग, डेवलप्ड और अंडर डेवलप्ड कौन सी कंट्रीज है। अब ये कैसे पता चलेगा, कैसे पता चलेगा कि ये अंडर डेवलप कंट्री है, ये डेवलपिंग कंट्री है या फिर ये डेवलप्ड कंट्री है? तो उनका ये मानना है कि ये पता करने के लिए आप क्या कर सकते हो, आप कैलकुलेट कर सकते हो सबका income. समझ में आ रहा है कि आपको कैसे पता चलेगा कि कंट्री डेवलप्ड है, डेवलपिंग है या अंडर डेवलप्ड है? तो कैसे पता चलेगा? जब आप उस कंट्री का इनकम पता करोगे तब आपको पता चल जाएगा कि कंट्री डेवलप है, अंडर डेवलप्ड है या फिर डेवलपिंग है। समझ में आ रहे हो? मतलब उन्होंने क्लियर कर दिया है कि जब कंपैरिजन करना है कंट्रीज का, इंपॉर्टेंट चीज क्या है? इनकम सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इनकम बोला तो क्या? पैसा। क्लियर है? ठीक है। अब ये कंपैरिजन जो हुआ है दो लोगों ने अलग-अलग तरीके से किया है। ठीक है, कौन है वो दो जिन्होंने कंपैरिजन किया है? पहला कंपैरिजन जो हुआ है वो किया है वर्ल्ड बैंक ने, एंड दूसरा कंपैरिजन जब हुआ था तो वो किया है हमारे यूएनडीपी ने। ठीक है, एक एक करके देखेंगे, डोंट वरी। सबसे पहला हमारा आ रहा है कि कैलकुलेशन कैसे करेंगे इनकम का। अब तुमने ये तो बोल दिया कि कंट्री का आपको कंपैरिजन करना है तो आपको ये देखना पड़ेगा कि कंट्री डेवलप्ड है या अंडर डेवलप्ड है या फिर डेवलपिंग है। फिर आपने ये भी बता दिया कि इनका ये चेकिंग जो होगा वो कैसे करेंगे, बाय कैलकुलेटिंग द इनकम। अब हम ये देख रहे हैं कि जो आपको इनकम कैलकुलेशन करना है ये कैलकुलेशन होगा कैसे। ठीक है, तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो है वो ये है <coughs> कि हम लोग यहाँ पे जो इनकम कैलकुलेट करेंगे ये इनकम किसका होगा, ये इनकम होगा लोगों का। एक कंट्री में कितने लोग हैं उनका हम इनकम कैलकुलेट करेंगे। ठीक है, यहाँ पे जो चीज इंपॉर्टेंट है वो ये है कि हम क्या लेंगे, हम लोगों का एवरेज इनकम लेंगे, हम लोगों का टोटल इनकम नहीं लेंगे। अब जैसे अगर चार लोग हैं, ठीक है, ए बी सी डी, ऐसे अगर चार लोग हैं और इसका 150 है, ये 150 है, ये 100 है, ये इनकी इनकम है। और अगर मैं बोल रही हूं कि भाई मुझे इनका अभी इनकम कैलकुलेट करना है क्योंकि ये पूरे के पूरे एक कंट्री में रहते हैं, तो मैं बोलूंगी ठीक है इनकम कैलकुलेट करना है तो इनका टोटल कर लेते हैं, ये 300 हो गया, 400, 500, तो 500 इज द आंसर। क्या हम ऐसे कैलकुलेट कर सकते हैं? द आंसर इज नो। क्यों नहीं कर सकते इस तरह से कैलकुलेशन? क्योंकि हर कंट्री में बहुत सारे डिफरेंट पीपल रहते हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कमा नहीं रहे होते, कुछ ऐसे होते हैं जो बहुत ज्यादा कमा रहे होते हैं, कुछ ऐसे होते हैं जो रीजनेबल कमा रहे होते हैं, और कुछ ऐसे होते हैं जो बहुत ही लो कमा रहे होते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे आप डिफ्रेंशिएट नहीं कर सकते, आपका कैलकुलेशन जो है वो प्रॉपर नहीं होगा। एक कंट्री में होता है, हो सकता है कि एक बंदा 10,000 कमा रहा हो, एक बंदा सिर्फ 100। दूसरी कंट्री में ऐसा हो सकता है कि हर बंदा जो है एक रीजनेबल अमाउंट कमा रहा है, 500, 500, 500 या 1000, 1000, 1000।
तो यहाँ पे इनका क्लियरली मानना है कि जब भी आप कैलकुलेशन करते हो आपको टोटल इनकम नहीं लेना है, आपको ये 500 नहीं लेना है, आपको क्या लेना है, आपको लेना है एवरेज इनकम। ठीक है, पर पर्सन कितना कमा रहा है एक पर्टिकुलर ईयर में, वो कैलकुलेशन आपको करना है। ठीक है मैम, एवरेज इनकम कैलकुलेट करना है। हाँ, एवरेज इनकम का दूसरा नाम क्या है? दूसरा नाम है पर कैपिटा इनकम। दूसरा नाम क्या है? दूसरा नाम है पर कैपिटा इनकम। तो एवरेज इनकम और per capita income ma'am same है? यस, एग्जैक्टली सेम है मैम, यस। आप बोल सकते हो कि एवरेज इनकम का ही दूसरा नाम क्या है? पर कैपिटा इनकम है। ठीक है, तो आपको क्वेश्चन में एवरेज इनकम भी आ सकता है, आपको क्वेश्चन में पर कैपिटा इनकम भी आ सकता है। दोनों का ही फॉर्मूला सेम ही है क्योंकि दोनों का सेम एग्जैक्ट मीनिंग है। ठीक है, अब जब हम फॉर्मूला की बात कर रहे हैं तो फॉर्मूला क्या है? Total income upon total population. Clear है? चलो अब एक कैलकुलेशन मैं आपको दिखाती हूँ। यहाँ पे जैसे एग्जाम्पल है, यहाँ पे ये कंट्री वन है, यहाँ पे वन टू थ्री फोर ऐसे चार लोग हैं। ठीक है, चारों का यहाँ पे इनकम है। पहले बंदे का पांच सौ रुपए है, दूसरे बंदे का छह सौ, तीसरे बंदे का तीन सौ रुपए है एंड चौथे बंदे का छह सौ रुपए है। हमें कैलकुलेट करना है कि ये कंट्री का इनकम कितना है, क्योंकि हम करने वाले हैं कंपैरिजन। ठीक है, तो मुझे उसका इनकम पता करना पड़ेगा। इनकम के लिए मुझे क्या लेना है? <clears throat> मुझे लेना है एवरेज इनकम। तो मैंने फॉर्मूला डाला कि पर कैपिटा इनकम फॉर्मूला क्या है? Total income upon total population. अब मैं टोटल करूंगी, टोटल कैसे हो जाएगा भाई? ये हमारा हो गया सिक्स प्लस सिक्स ट्वेल्व फिफ्टीन और ये टू थाउजेंड। तो मैंने ये सबका टोटल कर लिया टू थाउजेंड अपॉन टोटल पॉपुलेशन। कितने लोग हैं? वन टू थ्री फोर, तो डिवाइडेड बाय फोर। आंसर कितना आ गया? पांच सौ। तो ये क्या है? ये इस कंट्री का एवरेज इनकम है। ठीक है, अब कंपैरिजन अगर करना है तो एक और कंट्री की जरूरत है, सही है। तो अब मैं दूसरी कंट्री लाई, दूसरी कंट्री में भी चार लोग हैं, सबका इनकम एक का तीन सौ है, एक का चार सौ, एक का तीन सौ, एक का छह सौ। ठीक है, फॉर्मूला सेम अप्लाई होगा। फॉर्मूला मैंने अप्लाई कर लिया है, डिवाइडेड बाय फोर किया और मुझे मिल गया मेरा आंसर फोर हंड्रेड। ठीक है, अब अकॉर्डिंगली क्या होगा? कंपैरिजन होगा। क्लियर है मैम? बेस क्या होगा? इसके ऊपर है तो डेवलप्ड है, इसके नीचे है तो अंडर डेवलप्ड है, बीच में अगर है तो डेवलपिंग है। ये पता कैसे चलेगा? एक स्टैंडर्ड तो होना चाहिए। जैसे हम बोलते हैं कि 75 एंड अबव अगर मिला है तो डिस्टिंक्शन है, ऐसे बोलते हैं ना। <clears throat> फिर उसके बाद 60 टू 70 का अगर रेंज है तो एवरेज बोलते हैं। तो ये सारी चीजें एक क्राइटेरिया सेट होना बहुत जरूरी है कि इसके ऊपर है तो डेवलप्ड है, इसके नीचे है तो बिलो पॉवर्टी लाइन है। ये कैसे पता चलेगा, वो स्टैंडर्ड क्या है, ठीक है? क्योंकि अब मुझे ये तो पता है कि इसने इसका 500 है, इसका 400 है, बट अगर ये दोनों ही वो स्टैंडर्ड के नीचे होंगे तो दोनों कंट्री भी डेवलप्ड कंट्री हो सकती है, दोनों कंट्री भी अंडर development में भी जा सकती है, दोनों कंट्री भी डेवलपिंग कंट्री भी हो सकती है। तो पता कैसे चलेगा कि कंट्री में डेवलप्ड है, कंट्री मेरी अंडर डेवलप्ड है या कंट्री मेरी डेवलपिंग है? तो वो जो स्टैंडर्ड सेट किया गया है वो स्टैंडर्ड के बारे में अब हम बात करेंगे। स्टैंडर्ड किसने सेट किया है? वर्ल्ड development ने, ठीक है। तो यहाँ पे एक रिपोर्ट तैयार की थी, वर्ल्ड development रिपोर्ट, जो वर्ल्ड बैंक ने की है, ठीक है। वर्ल्ड बैंक ने क्या कहा, उसने कहा है कि हर कंट्री का पर कैपिटा इनकम डॉलर के हिसाब से 12,056 साल का है तो हम उसको क्या बोलेंगे, हम उसको बोलेंगे रिच कंट्री। तो पहला क्राइटेरिया उन्होंने क्या दिया है कि एक तो डॉलर के हिसाब से होना चाहिए 12,056, अगर इससे ज्यादा है, ठीक है, ये कैसे बात हो रही है, पर एनम मतलब पूरे साल का, अगर इससे ज्यादा है तो हम उसको क्या कहेंगे, हम उसको कहेंगे रिच कंट्री या आप बोल सकते हो डेवलप्ड कंट्री, ठीक है। नेक्स्ट उसने क्या बताया है कि जो कंट्रीज पर कैपिटा इनकम 955 या उससे कम है उसको हम क्या कहेंगे, पुअर कंट्री कहेंगे। तो सेकंड उन्होंने क्राइटेरिया भी दे दिया कि 955 हो या उससे कम हो साल भर का, तो आप उसे क्या कहोगे, आप उसे कहोगे पुअर या फिर आप बोल सकते हो अंडर डेवलप्ड। क्लियर है। नेक्स्ट चीज उसने क्या कही है, उसने बताया है कि इंडिया का राइट नाउ क्या स्टेटस है, इंडिया कहां पे है, इंडिया का पर एनम जो इनकम है वो कितना है डॉलर के हिसाब से 1820, तो मतलब 12,000 से कम है तो रिच कंट्री तो नहीं है, 955 से ज्यादा है तो पुअर कंट्री भी नहीं है। मतलब हम इसको क्या कह सकते हैं, हम अपनी कंट्री को कह सकते हैं डेवलपिंग कंट्री, या फिर आपकी बुक में एक और नाम दिया है जो है आपका लो मिडिल इनकम कंट्री। समझ में आ रहा है? अब यहां पे इंपॉर्टेंट चीज जो है वो ये है कि डॉलर में क्यों, रुपीस में क्यों नहीं कैलकुलेशन हो रहा, डॉलर में ही क्यों हो रहा है, पाउंड में क्यों नहीं हो रहा, येन में क्यों नहीं हो रहा, सिर्फ डॉलर में ही क्यों हो रहा है? क्योंकि ये जो करेंसी है वो यूनिवर्सली एक्सेप्टेबल है, ठीक है। क्योंकि डॉलर करेंसी यूनिवर्सली एक्सेप्टेबल है, इस वजह से इसका जो कैलकुलेशन और जो क्राइटेरिया बिठाया है वो एज पर डॉलर बिठाया गया है, ठीक है। तो ये रिपोर्ट किसने तैयार की है भाई? ये रिपोर्ट करता है तैयार वर्ल्ड बैंक, ठीक है। वर्ल्ड बैंक जब कंट्रीज को कंपेयर करता है तो उसके लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है? उसके लिए एक इंपॉर्टेंट है बस इनकम। वो बस कंट्री का इनकम देखता है और उस हिसाब से कंट्री का कंपैरिजन करता है कि कौन सी कंट्री क्या है, रिच कंट्री है या पुअर कंट्री है या लोअर मिडिल क्लास कंट्री है, मिडिल क्लास नहीं, लोअर मिडिल कंट्री है, ठीक है, लोअर मिडिल इनकम कंट्री है, हाँ, लोअर मिडिल इनकम कंट्री है, ठीक है। तो ये क्राइटेरिया जो है ये वर्ल्ड बैंक ने डिसाइड किया हुआ है और ये वो बताता है अपने रिपोर्ट में, ठीक है। तो जब वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट आती है which is world developmental report, तो उसमें वो ये बताता है कि कंट्रीज का कंपैरिजन उसने कैसे किया है, कौन सी कंट्री उसके हिसाब से अंडर डेवलप्ड, डेवलप्ड और डेवलपिंग है। और ये क्राइटेरिया जब वो सेट किया है तो उसने सिर्फ और सिर्फ एक ही चीज पे फोकस किया था, इनकम। उसके कैलकुलेशन के टाइम पे उसके लिए बस इनकम जरूरी था, इसके अलावा और कुछ भी नहीं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब नेक्स्ट जो पार्ट आ रहा है वो ये है इनकम एंड अदर क्राइटेरिया। <coughs> अभी अभी हमने क्या देखा कि कंट्री का कंपैरिजन करना था। कंट्री का कंपैरिजन करने के लिए क्या इंपॉर्टेंट था कि कंट्री की इनकम क्या है, इनकम कैसे कैलकुलेट करना है, टोटल इनकम नहीं करना है, एवरेज इनकम करना है, जिसको हम बोलते हैं पर कैपिटा इनकम। हमने कैलकुलेशन भी देख लिया। ये सारा क्राइटेरिया किसका है? वर्ल्ड बैंक का है। उसका ये मानना है कि बस इंपॉर्टेंट चीज जो है वो इनकम है। अब आ रहा है अदर क्राइटेरिया। अदर क्राइटेरिया में क्या हो रहा है, वो ये कह रहे हैं कि इनकम के साथ साथ और भी चीजें हैं जो इंपॉर्टेंट है, सिर्फ इनकम इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। तो मैम क्या इंपॉर्टेंट है ही नहीं? नहीं, ऐसा नहीं है। इनकम इंपॉर्टेंट है, बस वही इंपॉर्टेंट है ऐसा नहीं है, और भी चीजें हैं जो मैटर करती है अपार्ट फ्रॉम इनकम, ठीक है। तो इनकम आप देख रहे हो, पर कैपिटा इनकम आप देख रहे हो, दैट इज करेक्ट, वो आपको करना चाहिए। बट उनका ये मानना है कि इसके अलावा भी चीजें हैं जो इंपॉर्टेंट है। तो इसके अलावा इनके पास कौन सी चीजें हैं जो इंपॉर्टेंट है, तो वो है इनके हिसाब से हेल्थ एंड एजुकेशन।
ठीक है, तो अदर क्राइटेरिया में क्या चीज आ जाती है? अदर क्राइटेरिया में आ जाता है हेल्थ एंड एजुकेशन। अब यहाँ पे आपके पास एक चार्ट है जहां पे उन्होंने क्या बताया है, उन्होंने डिफरेंट स्टेट्स के नाम रखे हैं, जैसे हरियाणा है, केरला है, बिहार है। उन्होंने बताया है कि इनका पर कैपिटा इनकम कितना कितना है। ठीक है, तो अब अगर मैं सिर्फ पर कैपिटा इनकम देख रही हूं तो उसमें मैं क्या देखूंगी कि किसका सबसे ज्यादा है, बराबर, क्योंकि हम इनकम के बारे में बात कर रहे हैं, तो जिसका सबसे ज्यादा इनकम होगा वो स्टेट डेवलप्ड स्टेट है। तो यहाँ पे हरियाणा का सबसे ज्यादा इनकम है, उसके बाद केरला का है, उसके बाद बिहार का है। तो अगर मैं वर्ल्ड बैंक के हिसाब से जाऊं तो क्लियरली कौन सा स्टेट है जो डेवलप्ड है, तो मैं बोलूंगी हरियाणा वो स्टेट है जो डेवलप्ड है as per World Bank, as per World Development Report, क्योंकि वहां पे उसने क्राइटेरिया सेट किया हुआ है, उसका मानना यही है कि इनकम मैटर्स, तो उस हिसाब से मैंने यहां देख लिया। अब यहां पे और भी चीजें हैं जो उन्होंने बताई है, जैसे व्हाट, जैसे इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट। ठीक है, अब मैम ये इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट क्या होता है, तो उसका नीचे मैंने डेफिनेशन दिया हुआ है। इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट मतलब क्या है कि एक साल में कितने छोटे बच्चे मरते हैं। ठीक है, जैसे देखो यहाँ पे before the age of one, before the age of one divided by thousand that children live in that particular year. ठीक है, तो एक साल के जो बच्चे हैं या जो एक साल के अंदर वाले बच्चे हैं वो एक साल में ऐसे कितने मौतें होती हैं, अगर आप वो चीज को क्राइटेरिया रखते हो तो उसको हम कहते हैं इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट। ठीक है, कि बच्चों की मौत कैसे हो रही है। आप ये बोल सकते हो कि यहाँ पे हम किस पे फोकस कर रहे हैं, हेल्थ पे, है ना। तो यहाँ पे पता चल रहा है कि भाई यहाँ पे तीस है, एक साल में ऐसी तीस मौतें हो जाती है। केरला में सिर्फ दस है और अपना बिहार में थर्टी फाइव है। ठीक है, तो अगर मैं क्राइटेरिया के हिसाब से देखूं तो पहले इनकम के हिसाब से हरियाणा था, अब अगर मैं देख रही हूं इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट के हिसाब से तो जहां पे कम मौतें हैं वो डेवलप्ड है, तो वहां पे आ रहा है केरला। सही है। फिर अगर मैं देख रही हूँ लिटरेसी रेट, मतलब मैं बेसिकली यहाँ पे एजुकेशन को इंपॉर्टेंस दे रही हूँ। अगर मैं लिटरेसी रेट देख रही हूँ तो यहाँ पे 82 है, यहाँ पे 94 है, यहाँ पे 62 है, मतलब अगेन किसका ज्यादा है, केरला का। ठीक है, अगर मैं देख रही हूँ net attendance ratio, net attendance ratio मतलब क्या है, मतलब यही है कि 14 से 15 इयर्स के एज में कितने बच्चे हैं जो स्कूल अटेंड कर रहे हैं। अगर मैं उनका क्राइटेरिया देख रही हूँ, उनका रेशियो देख रही हूँ, तो यहाँ पे 61 ऐसे बच्चे हैं जो अटेंड करते हैं, यहाँ पे 83 है और यहाँ पे 43 है, तो मतलब कौन ज्यादा है, केरला।
बराबर है। तो मतलब यहाँ पे क्लियर हो रहा है कि एक स्टेट का अगर आपको development देखना है या फिर आप बोलो एक कंट्री का भी अगर आपको development देखना है, इंपॉर्टेंट ये चीज होती है कि इनकम के साथ साथ अदर थिंग्स do matter, है ना। अब यहाँ पर देखो, यहाँ पे इसका 30 है, यहाँ पे 82 है, यहाँ पे 61 है, कहीं पे भी वो स्टैंड नहीं कर रहा है। तो अगर आप मुझे ये जानना है कि भाई इनकम एंड अदर क्राइटेरिया को कंसीडर करते हुए कौन सा स्टेट है जो डेवलप्ड है, दूसरे स्टेट से बेहतर है, तो मेरा आंसर क्या बन जाएगा? मेरा आंसर बन जाएगा केरला। अगर मैं बोलूं only keeping income as the criteria और मैं बोलूं कि कौन सा स्टेट है कंपैरिजन में जो डेवलप्ड है, तो मैं किसका नाम लूंगी? हरियाणा का। समझ में आ रहा है आपको? तो आपको वो क्वेश्चन अच्छे से समझना है कि इनकम एंड अदर क्राइटेरिया बोल रहे हैं या सिर्फ इनकम बोल रहे हैं। अगर सिर्फ इनकम बोल रहे हैं तो हरियाणा फर्स्ट आएगा, और अगर इनकम एंड अदर क्राइटेरिया बोला जा रहा है तो केरला फर्स्ट पोजीशन पे आएगा। ठीक है, सभी का डेफिनेशन जो यहाँ पे दिया है कि लिटरेसी रेट मतलब क्या, नेट अटेंडेंस रेशियो मतलब क्या, मैम ये चीजें इंपॉर्टेंट है क्या? यस, ये चीजें इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट है ये 7 इयर्स एंड अबव याद रखना, इंपॉर्टेंट है वो 14 एंड 15 इयर्स याद रखना। ठीक है, अगर वो आप याद नहीं रखेंगे तो दिक्कत हो जाएगी क्योंकि ये ऑब्जेक्टिव्स में पूछा जाता है। ओके, ठीक है, समझ में आ गया। तो अगर आपको कोई बोलता है कि इनकम एंड अदर क्राइटेरिया में अदर क्राइटेरिया क्या है, तो आप क्या बताएंगे? Health and education. क्लियर? तो income plus health plus education, basically ये तीनों चीजें इंपॉर्टेंट होती है जब आपको जानना होता है किसी स्टेट का development या किसी कंट्री का। बट अगर हम लोग वर्ल्ड बैंक के हिसाब से देखेंगे तो वो सिर्फ इनकम को इंपॉर्टेंस देता है और किसी को नहीं। क्लियर है? ठीक है मैम, तो वर्ल्ड बैंक इनकम को इंपॉर्टेंस देता है। ये तीनों क्राइटेरिया में कोई रिपोर्ट बनकर आती है क्या? तो द आंसर इज यस, जिसके बारे में हम आगे पढ़ने वाले हैं। उससे पहले एक छोटा सा टॉपिक है, वो है हमारा पब्लिक फैसिलिटीज। ठीक है, अब देखिए पब्लिक फैसिलिटीज मतलब क्या? जो हमें गवर्नमेंट प्रोवाइड करता है, जिससे हमारा ओवरऑल development होता है, जो कि बेसिक फैसिलिटीज होती है। ठीक है, जैसे क्या क्या, जैसे एजुकेशन प्रोवाइड करना, जैसे हमारे पास है पब्लिक स्कूल, जैसे हेल्थ प्रोवाइड करना, हमारे पास है म्युनिसिपल हॉस्पिटल्स, जैसे सिक्योरिटी प्रोवाइड करना। ठीक है, तो ये सब क्या है, ये सब कुछ फैसिलिटीज है जो हमें प्रोवाइड की जाती है बाय द गवर्नमेंट। अगर गवर्नमेंट हमें कोई बेसिक फैसिलिटी प्रोवाइड कर रही है जिससे हमारा ओवरऑल development हो, तो वैसी फैसिलिटीज को हम क्या बोलते हैं, हम उनको बोलते हैं पब्लिक फैसिलिटीज।
पब्लिक को दी जा रही है फैसिलिटीज, ठीक है। तो पब्लिक फैसिलिटीज क्या है? ये वो फैसिलिटीज है which are given by the government, which are given so that there is an overall development of the country. For example education, health, security. इसके अलावा एक और चीज है जिसके बारे में आपके बुक में बात हुई है और वो है हमारा न्यूट्रिशन, जहां पे फोकस किया गया था PDS, that is public distribution system के ऊपर। मैम ये पीडीएस क्या होता है? पीडीएस मतलब आप ऐसा मान लो आपकी राशन शॉप, कभी आप गए हो राशन की दुकान पे, वहां पे अगर आप जाके अपना राशन कार्ड लेकर जाओगे तो वो आपका राशन कार्ड का क्या कलर है उस हिसाब से डिसाइड करते हैं कि आपको कितना जो है गेहूं और चावल मिलने वाला है, और कभी-कभी दाल भी मिलती है, ठीक है। वो काफी कम दाम में प्रोवाइड की जाती है। ये आ, आप ऐसा बोल सकते हो कि एरिया वाइज किया जाता है, ठीक है, एक पर्टिकुलर एरिया दिया जाता है और ये जो बंदा है जो प्रोवाइड कर रहा है राशन वो भी गवर्नमेंट का ही बंदा होता है, ठीक है। आपको अपना राशन कार्ड लेकर जाना होता है, आपको वो दिखाना होता है और काफी कम दामों में आपको चावल, गेहूं और दाल दी जाती है। क्लियर है? उसको हम क्या कहते हैं? Public distribution system. ये हमने क्यों किया है? ताकि हम लोग क्या कर पाए, प्रॉपर न्यूट्रिशन प्रोवाइड कर पाए, प्रॉपर हेल्थ रख पाए अपने लोगों की, ठीक है। तो ये कौन कर रहा है मैम? पब्लिक सेक्टर है क्या? नहीं, ये कौन कर रहा है? क्योंकि ये पब्लिक के लिए किया जा रहा है तो it is govern by the government. Clear है? ठीक है। देखो यहाँ पे एक फोटो भी है, ये देखो ये राशन की दुकान है, यहाँ पे वो उसको लेकर जाना होता है, ये देखो उसके हाथ में यहाँ पे आपको दिखेगा राशन कार्ड है और फिर उस हिसाब से वो लोग गेहूं चावल सब दे रहे हैं। क्लियर है? तो ये आपका पब्लिक फैसिलिटी हो गया। अब नेक्स्ट चीज जो इंपॉर्टेंट है वो ये है, <coughs> money in your pocket cannot buy all the goods and services that you may need to live. क्या मतलब है इसका? इसका मतलब ये है, वो ये कह रहा है कि जीने के लिए बस पैसा काफी नहीं है। ऐसे कैसे मैम? ऐसा ही है। जैसे फॉर एग्जाम्पल ऐसा क्या है जो पैसे से नहीं मिल सकता? जैसे आपको पोल्यूशन फ्री एनवायरनमेंट नहीं मिल सकता, चाहे आप जितने भी अमीर हो, अगर आप पब्लिक बीच पे जा रहे हो तो वहां पे आपको ये सब कचरा मिलने का ऑब्वियस है, है ना। नहीं तो अपना पर्सनल चीजें खरीदनी पड़ेंगी आपको, पर्सनल बीच खरीदना पड़ेगा, वहां पर आपको साफ सफाई रखनी पड़ेगी। बट सिर्फ आप ये नहीं बोल सकते हो क्योंकि मेरे पास पैसा है भाई मैं एक रिच पर्सन हूं तो मुझे ये सब साफ करके चाहिए, नहीं, जरूरी नहीं है। इसके अलावा भी और भी चीजें हैं, जैसे आप ये भी बोल सकते हो कि आ, आ, क्या बोल सकते हैं अभी अपना वो एग्जाम्पल है ना, ठंडी के मौसम में वो जो पंजाब से जो हवा आती है वो कुछ जल के, I am not getting that example, चलो ठीक है कोई बात नहीं। तो हम लोग ये बोल सकते हैं कि पोल्यूशन फ्री मतलब ये भी है कि बहुत सारी कार रोड पे चल रही है तो बहुत ज्यादा धूल हो रहा है, तो अगर मैं अपने कार से बाहर निकलूंगी तो जरूरी नहीं है कि मैं जो एयर को ब्रीथ कर रही हूँ वो पूरा पोल्यूशन फ्री हो। नो, क्योंकि आप अमीर हो इसलिए पोल्यूशन फ्री एनवायरनमेंट में आप जा सकते हो, ऐसा जरूरी नहीं है। कार से उतरे, अगर दूसरी कार जा रही है तो धुआं लगेगा ही लगेगा, ठीक है। तो इसलिए वो कह रहे हैं कि पैसा सिर्फ जरूरी नहीं होता है जीने के लिए। जैसे वो कह रहे हैं अनअडल्ट्रेटेड मेडिसिन, मतलब क्या है कि मेडिसिन में कोई गड़बड़ नहीं होगी। ऐसा जरूरी है क्या? नहीं। चाहे आपके पास जितने भी पैसे हो, अगर कोई आपको चूना लगा के जाना चाहता है तो वो कर देगा। कहाँ ही आपको पता चल रहा है कि ये जो है ये सही है या फिर ये गलत मेडिसिन है? कहाँ आपको पता चल रहा है कि इसमें कुछ अडल्ट्रेट नहीं किया है क्या? मतलब क्या है कि मेन चीजों को छोड़ के उसके अलावा कोई सस्ती सी चीज तो नहीं डाल दी है। वो होता है ना कि ए क्राइटेरिया जो है वो इंपॉर्टेंट है, पर ठीक है उसका सब्स्टिट्यूट भी है ना, वो डाल देते हैं, चल वो सस्ता पड़ेगा। तो वैसी अनअडल्ट्रेटेड मेडिसिन मिलना पॉसिबल है क्या? नहीं है पॉसिबल, ठीक है। उसी तरह से एक और एग्जाम्पल आपको दिया है, infectious diseases, for example Covid. क्या ऐसा था क्या कि जो अमीर थे उनको कोविड नहीं हुआ? नहीं। तो वही वो कह रहे हैं कि पैसा हर चीज का आंसर नहीं है। जरूरी नहीं है कि पैसा है तो आप अच्छे से जी सकते हो। ये इंपॉर्टेंट फैक्टर है बट द ओनली फैक्टर नहीं है। इसके अलावा भी चीजें होती है जो इंपॉर्टेंट होती है। जैसे हमारी हेल्थ इंपॉर्टेंट होती है, जैसे एजुकेशन इंपॉर्टेंट होता है, लिटरेसी रेट अच्छी रहेगी तभी लोग पढ़ लिख कर वहां के लोगों का development करने का कोशिश कर सकते हैं। समझ में आ रहा है? तो ये वाला सेंटेंस बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे आपको पूछा जा सकता है सिर्फ ये सेंटेंस एंड एक्सप्लेन करने बोला जा सकता है, तो वहां पे एक्सप्लेनेशन देते वक्त आप ये तीन एग्जाम्पल्स का यूज कर सकते हो, ठीक है। ये बुक के एग्जाम्पल्स हैं, ओके। अब हम आते हैं हमारे नेक्स्ट पार्ट पे, जो है हमारा body mass index. Body mass index, ma'am ऐसा कुछ तो दिख रहा नहीं है टॉपिक, दिखेगा जहां पे जो एग्जाम्पल्स लिखे होते हैं ना, वहां पे एक एग्जाम्पल, एक लेडी खड़ी है और वो मेजरमेंट कर रही है दूसरे की हाइट। मैम लेकिन वो सब चीजें तो एग्जाम में आती नहीं है, आ सकती है मैम, तो ये हमको पूरा डेफिनेशन सब कुछ पढ़ना पड़ेगा? नहीं। तो मैम क्या पढ़ना पड़ेगा इसके अंदर? इसके अंदर जो चीज आपके लिए इंपॉर्टेंट है वो है आपका फॉर्मूला, ठीक है। फॉर्मूला इंपॉर्टेंट है क्योंकि फॉर्मूला के ऊपर क्वेश्चन आ सकता है, कैलकुलेशन पूछा जा सकता है आपसे, ओके। तो चलिए हम देखते हैं। सबसे पहले ये कि भाई बॉडी मास इंडेक्स क्या होता है, कि ये वो क्राइटेरिया है जो हम यूज करते हैं ताकि हमें क्या पता चले, हमें ये पता चले कि जो बंदा है वो न्यूट्रिशन बंदा है, माल न्यूट्रिशन है या ओवरवेट है।
Body mass index. तो आप बेसिकली ये देख रहे हो कि बंदा मोटू है, पतलू है, नरिश्ड है, अंडर नरिश्ड है। ठीक है, चलो कैसे देखेंगे? तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्या है, सबसे पहले हम लोग ने यहाँ पे एक एग्जांपल लिया है कि सोचो एक लड़का है जो चौदह साल का है, ठीक है, लड़का भी आ गया। अब आगे क्या है, आगे क्या इंपॉर्टेंट है कि भाई बंदे का वेट एंड बंदे का हाइट। तो मैं बोल रही हूँ कि बंदे का हाइट जो है वो टू सेंटीमीटर है, बंदे का वेट जो है वो सिक्सटी टू केजी है। ठीक है, चलो वेट एंड हाइट पता चल गया। अब क्या जरूरी है, अब कैलकुलेशन करना है। कैलकुलेशन के लिए क्या इंपॉर्टेंट है, फॉर्मूला। फॉर्मूला क्या है हमारा, फॉर्मूला है हमारा weight upon height metre square. ठीक है, तो वेट कैसा होना चाहिए, केजी में होना चाहिए, हाइट कैसा होना चाहिए, मीटर में होना चाहिए, और उसका हमको क्या लेना है, स्क्वायर लेना है। जैसे मेरे एग्जाम्पल के हिसाब से वेट कितना है, वेट है सिक्सटी टू, हाइट कितना है, हाइट है टू सेंटीमीटर, उसका स्क्वायर लेना होगा, टू का स्क्वायर इज व्हाट, फोर। उस हिसाब से मेरे को आंसर क्या मिल गया, फिफ्टीन पॉइंट फाइव। चलो ठीक है, फॉर्मूला के हिसाब से आंसर तो आ गया। अब ये कैसे पता चलेगा कि ये नरिश्ड है, ये अंडर नरिश्ड है, माल न्यूट्रिशन है, ओवरवेट है, कैसे पता चलेगा? तो उसका एक क्राइटेरिया डिसाइड किया हुआ है। ठीक है, क्राइटेरिया क्या है कि अगर वो लेस देन एटीन है तो वो माल न्यूट्रिशन है। अगर आंसर आपका less than sorry more than twenty five आ रहा है तो वो क्या है, ओवरवेट है। और अगर आपका आंसर बिटवीन एटीन टू ट्वेंटी फाइव आ रहा है तो वो क्या है, प्रॉपरली नरिश्ड है। ठीक है, तो ये क्राइटेरिया याद करना पड़ेगा मैम, यस। ठीक है, अब ये क्राइटेरिया अगर आपको याद है तो आपका आंसर क्या आया है, फिफ्टीन पॉइंट फाइव, मतलब ये क्या है, इट इज लेस देन एटीन। तो उस हिसाब से मेरा आंसर क्या होगा कि ये क्या है, ये माल नरिश्ड है। समझ में आ रहा है? तो आपको क्वेश्चन कैसा आ सकता है, आपको क्वेश्चन आ सकता है या तो ये पहला पार्ट कि ओनली कैलकुलेशन, या फिर आपको क्वेश्चन आ सकता है कि उन्होंने आपको ये कैलकुलेशन पूरा करके दिया हुआ है और आपसे ये पूछा जा रहा है कि वो अंडर नरिश्ड है, वो माल न्यूट्रिशन है, ओवरवेट है, नरिश्ड है, क्या है। समझ में आ रहा है? तो वो कैलकुलेशन के बाद ये वाला पार्ट इंपॉर्टेंट है to understand and to by heart कि किसके कैटेगरी में माल न्यूट्रिशन आएगा, कौन से कैटेगरी में आएगा कि वो नरिश्ड है और कौन से कैटेगरी में आएगा कि वो ओवरवेट है। समझ में आ रहा है? यहाँ पे answer was fifteen point five which was less than eighteen, तो उस हिसाब से आ गया कि वो क्या है, माल नरिश्ड है। तो ये दोनों ही टाइप का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपको आ सकता है, जिसमें से एक टाइप आपको ऑलरेडी आपके बुक में एक्सरसाइज क्वेश्चन में दिख जाएगा। ठीक है, अगर एक्सरसाइज क्वेश्चन में उन्होंने बॉडी मास इंडेक्स के बारे में लिखा हुआ है तो इट इज ऑब्वियस कि एग्जाम में आने के पूरे चांसेस हैं, तो हम कोई रिस्क नहीं ले सकते। ठीक है, चलो अब हमारा वो टॉपिक आ गया है जिसका मैंने आपको बोला था कि थोड़ा सा वेट करो। हमने क्या देख लिया था कि जब वर्ल्ड बैंक करता है रिपोर्ट तैयार तो उसको बोलते हैं वर्ल्ड development रिपोर्ट, जहां पे इनकम सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, सबसे ज्यादा नहीं, सिर्फ इनकम ही इंपॉर्टेंट होता है जब उसको करना होता है कंपैरिजन ऑफ डिफरेंट कंट्रीज। सही बात है। उसके बाद हमने ये भी देखा कि इनकम एंड अदर क्राइटेरियाज भी होते हैं। अदर में हमने देखा कि हेल्थ और एजुकेशन भी मैटर करता है। अब हम देख रहे हैं कि ऐसी कौन सी रिपोर्ट बनकर आती है जिसमें ये तीनों क्राइटेरिया को कंसीडर किया जाता है। इनकम भी कंसीडर होता है, हेल्थ भी कंसीडर होता है एंड एजुकेशन भी कंसीडर होता है। ठीक है, तो वो रिपोर्ट कौन बनाता है? तो सबसे पहले आपको मैं ये बता दूं कि वो रिपोर्ट बनाता है हमारा United Nation Development Programme, UNDP। ठीक है मैम, वो कौन सा रिपोर्ट बनाता है? तो वो हमारा जो रिपोर्ट बनाता है उसका नाम है ह्यूमन development रिपोर्ट। ठीक है, यहां पर भी हमें क्या पता चलेगा, डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज के बारे में पता चलेगा, कौन सी कंट्री डेवलप्ड है, कौन सी अंडर डेवलप्ड है, ये हम पता करेंगे। लेकिन हमारे लिए यहाँ पे सिर्फ इनकम मैटर नहीं करेगा, इनकम के साथ साथ हेल्थ एंड एजुकेशन भी मैटर करेगा। ओके, अब देखिए यहाँ पे आपको यहाँ पे टेबल मिल गया है, हमारे पास है श्रीलंका, इंडिया, <coughs> म्यांमार, पाकिस्तान, नेपाल, बांग्लादेश। क्या क्या दे दिया उन्होंने? सबसे पहले उन्होंने आपको इनकम बता दिया है कि सभी का इनकम कैसा है, फिर लाइफ एक्सपेक्टेंसी बता दिया है, मतलब उन्होंने बता दिया है हेल्थ कैसी है वहां पे। फिर उन्होंने लिटरेसी रेट के बारे में बात की है, तो उन्होंने बात किया है एजुकेशन के बारे में। और ये सब के बाद उन्होंने क्या करना है, उन्होंने तैयार किया है HDI। HDI को क्या बोलते हैं? ह्यूमन development इंडेक्स। जहां पे क्या होता है, जहां पे कंट्री को क्या दिया जाता है, रैंक दिया जाता है। तो जब वो रैंकिंग करते हैं तो वो क्या करते हैं, वो सारे क्राइटेरियाज को इंपॉर्टेंस देते हैं। वहां पे रैंकिंग करते वक्त, वहां पे कंपैरिजन के टाइम पे उन्होंने क्या कहा था कि कौन सी कंट्री रिच है, कौन सी कंट्री पुअर है, उन्होंने वो अमाउंट डिसाइड कर रखा था 12,056 एंड दूसरा वाला 955, बराबर। यहाँ पे वो क्या करते हैं, यहाँ पे इनका कोई अमाउंट नहीं है, यहाँ पे ये क्या करते हैं, इस रिपोर्ट को तैयार करने के बाद वो उनको रैंकिंग देते हैं कि कौन सी कंट्री है फर्स्ट पोजीशन पे, कौन सी सेकंड, कौन सी थर्ड, कौन सी fourth and so on. And यहाँ पे हमें पता है हमारे लिए क्योंकि इंडिया इंपॉर्टेंट है तो इंडिया कहाँ स्टैंड कर रहा है, 131।
क्लियर? तो अगर आपको बताया जाए कौन सी दो ऑर्गेनाइजेशन है जो कंपैरिजन करते हैं कंट्रीज का, तो कौन सी दो ऑर्गेनाइजेशन है? एक है आपका वर्ल्ड बैंक एंड दूसरा है आपका यूएनडीपी। वर्ल्ड बैंक कौन सा रिपोर्ट बनाता है? World development report. UNDP क्या बनाता है? Human development report. समझ में आ रहा है? वर्ल्ड बैंक के लिए क्या इंपॉर्टेंट है? Only income while comparison. Human development, sorry UNDP के लिए क्या इंपॉर्टेंट है? Health, education and income. जब वर्ल्ड बैंक रिपोर्ट तैयार करता है तो वो क्या बताता है? वो एक क्राइटेरिया बताता है जिसके अकॉर्डिंगली आप डिसाइड कर सकते हो कौन सी रिच कंट्री है और कौन सी पुअर। वो जो कंपैरिजन करता है वो करेंसी में करता है एंड डॉलर को यूज करता है because it is universally acceptable. वहीं दूसरी तरफ जब हम यूएनडीपी की बात करते हैं तो ये अपनी रिपोर्ट बनाने के बाद क्या करता है? ह्यूमन development इंडेक्स बनाता है, जहां पे वो रैंकिंग देता है कंट्रीज को। ठीक है, क्लियर है? तो ये दोनों चीजें आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ये दोनों ऑर्गेनाइजेशन इंपॉर्टेंट है जो कंपैरिजन ऑफ कंट्रीज करते हैं। ठीक है, क्लियर? चलो नेक्स्ट हमारा जो पार्ट है, जो आज का लास्ट पार्ट है, वो है आपका sustainability of development. Sustainability of development का मतलब क्या है? इसका मतलब साफ है कि आप development करो लेकिन फ्यूचर जनरेशन को भी ध्यान में रखो। बस उनका मानना यह है कि भाई जब बंदा development की ओर बढ़ता है तो वो रिसोर्सेस को यूज करता है जो उसकी कंट्री में है। रिसोर्सेस को जब वो यूज करता है तो उनका मानना यह है कि आप रिसोर्सेस यूज करो बट वो रिसोर्सेस को एक्सप्लॉइट मत करो। उनका मानना यह है कि जब आप रिसोर्सेस को यूज कर रहे हो तो ये ध्यान में रखो कि फ्यूचर जनरेशन को भी यूज करना है, उनको भी डेवलप करना है, उनके लिए भी बचना चाहिए। समझ में आ रहा है? जब आप इस सोच के साथ development करते हो कि भाई development में जो रिसोर्सेज यूज हो रहा है it should not be exploited, it should be kept for future generation as well, तो फिर आप बोल सकते हो कि आपकी development कैसी है, सस्टेनेबल है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे दिया हुआ है, it means development of present generation by using the earth resources as well as the ability to meet the needs of future generation. मतलब क्या है कि फ्यूचर जनरेशन के लिए भी छोड़ दो और खुद भी यूज कर लो। ऐसा करके अगर आप development कर रहे हो तो आप क्या कर रहे हो, सस्टेनेबल development कर रहे हो। ठीक है, यहाँ पे आपको एग्जाम्पल दिया हुआ है। पहला एग्जाम्पल जो है वो ग्राउंड वाटर का एग्जाम्पल है। बेसिकली वो क्या कह रहे हैं कि जब हम रिसोर्सेस की बात कर रहे हैं तो उन्होंने ये रिसोर्सेस को दो पार्ट में बाइफर्केट किया हुआ है। पहला रिसोर्स जो है वो रिन्यूएबल है एंड दूसरा रिसोर्सेस जो है वो नॉन रिन्यूएबल है।
ठीक है, अब जब रिन्यूएबल रिसोर्सेस है मतलब क्या, जो पूरी तरह से एक्सटिंक्ट नहीं होगा, जो लिमिटेड नहीं है, जिसको हम वापस वापस रिफिल कर सकते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल ग्राउंड वाटर है ना, बारिश आएगी तो वापस फिल हो जाएगा। अब यहां पर भी ये है कि ठीक है भाई, आप उसको वापस से रिफिल कर सकते हो, वो पूरी तरह से एक्सटिंक्ट नहीं होगा, बट फिर भी उसका ये मतलब नहीं है कि आप उसको मिसयूज करो। ठीक है, आपने देखा होगा कई बार ऐसा होता है कि बहुत सारी बिल्डिंग्स बनने की वजह से बोरिंग का जो पानी है वो नहीं मिल पाता, अंदर तक खुदाई करते हैं फिर भी वहां पे कोई पानी है ही नहीं। ऐसा क्यों हुआ है? क्योंकि आपने इतनी सारी बिल्डिंग्स बना ली है, हर कोई उस पानी का इस्तेमाल कर रहा है, जिस वजह से अब आपको नहीं मिल रही है। तो यहाँ पे क्या करना जरूरी है? ट्री प्लांटेशन इंपॉर्टेंट है, डैम बनाना जरूरी है, ताकि क्या हो जाए, वो पानी जो बारिश का आ रहा है उसको रोका जा सके, कहीं पे स्टोर करके रखा जा सके और बाद में यूटिलाइज कर पाए। बिल्डिंग जब आप बना रहे हो तो थोड़ा स्पेस रखो ताकि सभी को पानी ग्राउंड वाटर का मिल पाए। अगर आप इतनी ज्यादा बिल्डिंग बनाओगे, बिल्कुल चिपका चिपका के अगर आप बिल्डिंग बनाओगे, तो एक टाइम ऐसा आएगा कि किसी को पानी नहीं मिलेगा, क्योंकि बाकी पानी वहां यूज हो रहा है, मेरे यूज के लिए पानी नहीं है। तो यहाँ पे वो यही कहना चाह रहे हैं कि भाई अगर रिन्यूएबल रिसोर्सेस हैं जिनका आप इस्तेमाल कर रहे हो, फॉर एग्जाम्पल ग्राउंड वाटर, वहां पर भी आप ये मेक श्योर करो कि आप एक्सप्लॉइट नहीं कर रहे हो, आप ये मेक श्योर करो कि जितने पानी की जरूरत है उतना ही यूटिलाइज कर रहे हो, एक्स्ट्रा नहीं कर रहे हो। इसलिए कहा जाता है ना कि जब आप हाथ धो रहे हैं तो आप जब साबुन लगा रहे हो तब टैप वाटर चालू मत रखो, क्योंकि आप उतना पानी वेस्ट कर रहे हो, वो किसी और के यूज में आ सकता है। तो यहाँ पे फोकस किस पे है? फ्यूचर जनरेशन के ऊपर ज्यादा फोकस है कि प्रेजेंट में development करने के वजह से ये ना हो कि रिसोर्सेज फ्यूचर जनरेशन के लिए बचे ही ना। समझ में आ रहा है? तो हमें ये चीज पे फोकस रखना है, हमारा development सस्टेनेबल development होना चाहिए, जहां पे हम खुद तो development कर रही हैं और फ्यूचर जनरेशन के लिए भी बचा के रख रहे हैं। ठीक है, तो ये एग्जाम्पल जो है ये रिन्यूएबल का एग्जाम्पल है। वैसे ही आपके पास एक और एग्जाम्पल है जो कि आपका है नॉन रिन्यूएबल, जहां पे आपका आता है क्रूड ऑयल। अब ये नॉन रिन्यूएबल है, ऑयल को जाके मैं वापस भर नहीं सकती, एक्सट्रैक्ट कर रही हूं तो वो एक्सट्रैक्शन जो मैं कर रही हूं मैं वो कंट्रोल में रखूं, एक्सप्लॉइट ना करूं, इतना ज्यादा ना कर दूं कि बाद में मेरे पास बचे ही ना और फिर मुझे एक्सपोर्ट करना पड़े और हमारी कंट्री और भी गरीब हो जाए। तो आपको ये चीज पे फोकस रखना होता है कि रिसोर्सेज चाहे जैसे हो, चाहे रिन्यूएबल हो चाहे नॉन रिन्यूएबल हो, आपको फिर भी उन सभी को बहुत ही संभाल के यूटिलाइज करना है, उसको एक्सप्लॉइट नहीं करना है। अगर आप एक्सप्लॉइटेशन नहीं कर रहे हो तो फिर वो फ्यूचर जनरेशन के लिए भी सेव्ड रहेगा। तो हम बोल सकते हैं कि हमारा जो development है वो कैसा है, सस्टेनेबल development है।
क्लियर है गाइस? सो आई होप कि आपको ये पूरा चैप्टर जो है अच्छे से समझ में आया होगा, कोई कंफ्यूजन नहीं होगा, मेरे हिसाब से तो नहीं होना चाहिए, बट इन केस अगर कोई कंफ्यूजन है, कोई डाउट है, तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बता सकते हैं और मैं आपको आंसर जरूर करूंगी। ठीक है गाइस, तो अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ। Till then bye bye.
Download the app now.